First T twenty Ireland versus South Africa. Afghanistan से मिली पहली सीरीज हार के बाद यहाँ पे South Africa की टीम यहाँ पे Ireland से सीरीज खेलेगी। यह सीरीज यहाँ अबू धाबी में खेली जाएगी। पहले दो T20 मैच होंगे, उसके बाद थ्री थ्री ओडिया मैच की सीरीज होगी। अब ऐसे में मुकाबले बहुत इंटरेस्टेड होने वाला है क्योंकि यहाँ पे कौन सी टीम यहाँ पे मुकाबले को जीतेगी यह देखना बहुत ही दिलचस्प होने वाला है। तो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में हम जानेंगे इस मैच के कंप्लीट एनालिसिस जो कि 27 सितंबर को दोनों के बीच पहला T20 मैच होगा, जो कि यह मैच अबू धाबी की यहाँ पर Sheikh Zayed Stadium में खेला जाएगा, जो कि भारतीय समय अनुसार यह मैच रात के नौ बजे से स्टार्ट होगा। तो गाइस यहाँ पे हेड टू हेड की बात करें, जो कि यहाँ पे ऐसे का हुआ है फाइव और Ireland का हुआ है जीरो। यहाँ पे वेदर रिपोर्ट की बात करें, जो कि अबू धाबी में इस समय में मौसम बहुत गर्म रहेगा। शाम के यहाँ कंडीशन थोड़ी बेहतर होगी, बारिश का कोई चांसेस नहीं दिख रहा है, जो कि रेन चांसेस दो परसेंट है। Humidity seventy nine percent, temperature thirty two degree Celsius रहेगी। pitch report की बात करें, जो कि Sheikh Zayed Stadium की पिच को बैटिंग के लिए गुड पिच माना जाता है, जो कि न्यू बॉल थोड़ी टर्न करेगी। खासतौर पर यहाँ पर लाइट्स में तो ज़्यादा ही करती है, लेकिन एक बार पिच सेटल हो जाने पर बैटर्स को आराम से रन बनाना। तो गाइस आप pitch report की बात करें तो विनिंग परसेंटेज की बात करें तो फर्स्ट बैटिंग का विनिंग परसेंटेज है फोर्टी परसेंट और फर्स्ट बॉलिंग का विनिंग परसेंटेज है सिक्सटी सिक्सटी परसेंट। तो ओवरऑल देखा जाए तो फर्स्ट बॉलिंग का विनिंग परसेंटेज ज़्यादा है। एवरेज स्कोर की तरफ देखा जाए तो फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर है वन हंड्रेड फोर्टी टू और सेकेंड इनिंग का एवरेज स्कोर है वन हंड्रेड थर्टी वन। तो गाइस Ireland शॉर्ट एनालिसिस की बात किया जाए, जो कि Ireland एक न्यू माइंडसेट के साथ आई है, जो कि T20 वर्ल्ड कप के बाद यह टीम का पहला T20 मैच होगा। यहाँ पे टीम अफगानिस्तान से इंस्पायर हो सकती है क्योंकि यहाँ की कंडीशन टीम के फेवर में नहीं है, तो टीम को एडजस्ट में होने में कुछ समय लग सकता है। और यहाँ पे पॉल यहाँ पे स्टीलिंग टीम के कप्तान करेंगे, जो कि बैटिंग में, और यहाँ पे ओरकन यहाँ पे हैरी यहाँ टेक्टर यहाँ पे रॉस एडर अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। ऑलराउंडर में यहाँ पे कर्टिस यहाँ कैम्फर यहाँ पे जॉर्ज यहाँ पे डॉक्टर मार्केट यहाँ पे एडिया टीम के प्लस पॉइंट होंगे, जो कि बॉलिंग में यहाँ पे क्रेग यंग एंड यहाँ पे ग्रेहम हम यहाँ पे पावर प्ले में यहाँ पे बॉल डालेंगे, जो कि स्पिन बॉलिंग में बेंजामिन यहाँ पे व्हाइट ग्रे यहाँ पे डिने यहाँ पे डील नहीं कर सकते हैं। Ireland प्लेइंग आर की बात करें, जो कि पॉल यहाँ पे स्टीलिंग यहाँ पे लोर्कन यहाँ पे टकर और यहाँ पे टकर है हैरी और टेक्टर या रॉस एडेड या और गाइस यहाँ पे कर्टिस कैम्फर है, जॉर्ज डॉकरेल, मार्क एडर, यहाँ पे बेंजामिन व्हाइट और यहाँ पे गिरेथ डेली है और यहाँ पे क्रेग यंग ग्राम यहाँ पे ग्राहम हम है। गाइस key players की बात करें हैरी टेक्टर, मार्क एडायर और यहाँ पे Lorcan Tucker. Guys South Africa short analysis की बात करें, जो कि अफगानिस्तान से मिली हार के बाद अफ्रीका की टीम यहाँ पे एक बूस्टर की जरूरत है उनको और यहाँ पे इस सीरीज में उनको मिल सकती है। तो एडन मार्कराम टीम की कप्तानी करेंगे, जो कि टीम के बैटर्स कंडीशन को सही तरीके से समझ नहीं पाए हैं। हालांकि यहाँ पे Ireland के यहाँ पास अच्छे बॉलर्स नहीं है, तो टीम यहाँ पे रन बना सकती है।
ये तो गाइस यहाँ पे इस सीरीज में अभी टीम के यहाँ पे सीनियर प्लेयर को एड्रेस्ट में दिया गया है और यहाँ पे कुछ प्लेयर सीपीएल खेलेंगे, यहाँ पे खेलने में थोड़ा बिजी हैं। ओपनिंग में रीजा हैंड्रिक्स और यहाँ पे रेयान यहाँ पे यहाँ पे रिकेल्टॉन यहाँ पे खेल सकते हैं जो कि नंबर तीन पर है, मार्क राम है मिडिल ऑर्डर में, ट्रिस्टन स्टब्स और मैथ्यू यहाँ पे ब्रिटिश टीम भी फ्लॉप चल रहे हैं, पार्टनरशिप बिल्ड करना होगा उनको। और फिर विया मुल्डर यहाँ पे मुल्डर भी रन बना सकते हैं। बॉलिंग या बॉलिंग की बात करें तो फास्ट बॉलर्स की लुंगी नगेंद्री, नांद्रे बर्गर और यहाँ पे न्यू बॉल से विकेट दिला सकते हैं। टीम की कमजोरी एक यहाँ पे स्पेशलिस्ट स्पिनर की कमी दिख रही है जो कि लेकिन यहाँ पे बर्न यहाँ पे फोर्टीज यहाँ पे नकाबा पेटर के पास ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है जो कि ऑटिनल बैटमैन यहाँ पे ज़ाद विलियम्स भी प्लेइंग ग्यारह में चांस उनको मिल सकता है। और यहाँ पे प्लेइंग ग्यारह की बात करें जो कि रेयान यहाँ पे रिकेल्टॉन है, Aiden Markram, Reeza Hendricks, Matthew Breetzke यहाँ पे यहाँ पे ट्रिस्टन स्टब्स है, Jason Smith, Wiaan Mulder, Lungi Ngidi यहाँ पे ब्रॉन है, फोर्टियन नंदे बर्गर यहाँ पे यहाँ पे नौ नकवा पैटर्न भी है। key players की बात करें एडन मार्कराम, ट्रिस्टन स्टब्स या लुंगी नगेडी। तो guys dream eleven fantasy team की बात करें जो विकेट कीपर में है लोर्कन टक्कर और बैटर शामिल है एडन मार्कराम, ट्रिस्टन स्टब्स, एरियान यहाँ पे रिकेल्टॉन, यहाँ पे हैरी टेक्टर टेक्टर और यहाँ पे बॉलर्स में शामिल है Andrew Burger, Lungi Ngidi, Craig Young और लॉरर में शामिल है यहाँ पे वियम मुल्डर, यहाँ पे मार्क एडन, यहाँ जॉर्ज डॉकरेल है। prediction की दोस्तों बात करें जो यहाँ पे फाइनली बढ़ते हैं जो कि कंक्लूजन की तरफ, जो कि आखिरी कौन सी टीम है यहाँ पे जो यहाँ पे टीम होगी जो इस मुकाबले को जीत दर्ज कर सकती है और वो नजर आ सकती है जो कि तो देखिए वो दोनों टीम्स की अगर प्रदर्शन की बात किया जाए तो यहाँ पे अफ्रीका स्ट्रॉन्ग टीम है, लेकिन जबकि Ireland कंडीशन में फ्लॉप रहती है जो कि यहाँ पे करेंट स्कोर को देखें तो मैच का विनर South Africa हो सकता है। तो गाइस यहाँ पे आपको क्या लगता है, आपके हिसाब से कौन सी टीम इस मुकाबले को जीत सकती है? नीचे कमेंट सेक्शन में हमारे साथ जरूर शेयर करिएगा। इसी के साथ हम इस वीडियो पर फिलहाल फुल स्टॉप लगाते हैं, लौटेंगे एक नए prediction के साथ गाइस, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।